देखा होगा कि राहूल जी गुरुद्वारा जाते हैं तब भाजपा ठीक रहती है। राहूल जी जब चर्च जाते हैं तब भी बीज़पी को कोई दिक्कत नहीं है। राहुल जी जब मजार पे जाएं, मस्जिद पे जाएं, तब भी भाजपा को कोई प्रॉब्लम नहीं, मंदिर में जाते ही ऐसा लगता है जैसे भाजपा बालों को कोई जमाल गोटा खेला दी, तो ऐसी कौन सी जरूरत आन परी है कि आपको भारत जोरने की जरूरत है, तहता जब इस देश में भरती घोटाला होता है, भरतियां नहीं होती है, जब किसी इनसान के साथ सरयाम मारपीट होती है, महिलाओं के साथ बलातकार होता है, तो आपकी भावना नहीं तूटती है, नोजवानों के सपने नहीं तूटती है, हम खास तोर पे भारत जोरो यात्रा क ले करके सरकार का और भाजपा का क्या रवया रहा है उस पर बात करेंगे। मैं सबसे पहले आपको यह कहना चाहता हूं, कि आप सब लोगों ने देखा है, सुरू से ही जब से इस यातरा का एनाउंसमेंट हुआ है, जब से इस यातरा की घोछना हुई है, खास करके भाजपा ने इस यात्रा पर चोतरफा हमला करना शुरू कर दिया इसके अलग-अलग बिंदू है सबसे पहला हमला ये बोल करके किया गया कि भारत तो जुड़ा हुआ है क्या जोरने के लिए निकले है भारत जो है दुनिया की सबसे बरी अर्थ विवस्था बन चुका है मुदी जी के नित्रित में हम लोग दुबारा विशुगरू बन चुके है भारत लगातार विकास कर रहा है तो ऐसी कौन सी जरूरत आन परी है कि आपको भारत जोरने की जरूरत है आप लोगों ने यह सवाल कहीं न कहीं सुना होगा देखा होगा आपके वाटसेप पे आया होगा आपने बिजेप जब बोलती है इसको तो इसको चलाया होगा और चर्चाओं में भी भाजपा के लोग बार बार ये बोलना शुरू किये कि भारत तो जुड़ा हुआ है तो क्या जोरने के लिए निकले हैं इसकी जरूरत क्या है तो मैं एक काउंटर सवाल आजू जो यह हमला था उसका करना चाहता हूँ कि भारत जब जुड़ा हुआ है और भारत जोरो यात्रा की कोई प्रसांगिकता ही नहीं है आपके नजर में तो आप इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं हेल्थ मिनिस्टर इतना इंपोर्टेंट पोस्ट होता है उनको क्या जरूरत है इंक बरवाद करने की फिपर बरवाद करने की बारत जोरो यात्रा को लेकर के लेटर लिखने की जिसकी जरूरत ही नहीं है उनके नजर में उसकी चर्चा वो क्यों कर रहे है पहला प्रस उनसे पूछा जाना चाहिए हम ये समझते हैं कि देश जुड़ा हुआ है जमीनी तौर पर भागौलिक तौर पर देश जुड़ा रहे भावनातमक तौर पर भी क्योंकि देश हमेशा देश के लोगों से बनता है लोगों को हटा करके कोई देश नहीं होता है देश के लिए लोग भी जरूरी होते हैं जमीन भी जरूरी होती है और देश की संप्रभुता उसकी आजादी भी जरूरी होती है हमारे पास संप्रभुता है और उसी संप्रभुता के आधार पर जो है हम अपनी सीमाओं को ले करके सुरक्षा को ले करके सरकार से सवाल पूछते हैं कि हमारी संप्रभुता अच्छुनर है देश हमारा जमीन से जुड़ा हुआ है लेकिन देश के लोग भी जुरे रहे न जब इस देश के लोगों को उनके पहचान के आधार पर बाटा जाता है उनके अंदर भेद भाव पैदा किया जाता है एक के खिलाफ जब दूसरे को खड़ा किया जाता है तो देश वास्यों को आपस में तोरने की कोशिश की जाती है और देश अगर भावनात्मक रूप से नहीं जुरा रहेगा तो आप जमीन से भी बहुत देर तक जोड के नहीं रख पाएंगे इसलिए देश वास्यों को आपस में जोड़ना जरूरी है और पहले दिन से हमने कहा कि यह यात्रा दिलों को जोड़ने की यात्रा है हम चाहते हैं कि देश में महब्बत हो यह जो नफरत की बयार लगातार बह रही है इस नफरत को हडाया जाए क्योंकि अगर नफरत का माहौल रहेगा तो देश के भीतर जो बुनियादी सवाल है रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिक्छा, स्वास, सरक, बिजली, पानी यह मुद्दे गायब हो जाएंगे राजनीती के भी मर्स से हमारी मंसा बिलकुल साफ थी तो जो लोग यह पूछ रहे थे उनको यह समझना था, यह सवाल खुद से पूछना था कि क्या जब इस देश में भरती घोटाला होता है भरतियां नहीं होती है जब किसी इनसान के साथ सरयाम मारपीट होती है महलाओं के साथ बलातकार होता है तो आपकी भावना नहीं तूटती है नौजवानों के सपने नहीं तूटते है उसी भावनाओं को जोरने के लिए उसी सपने को जोरने के लिए यात्रा है तो पहला हमला उन्होंने ये किया कि भारत जुरो यातरा की जरूरत क्या भारत जब यातरा शुरू हुई तब उन्होंने दूसरा हमला किया और ये बड़े शर्म की बात है और बड़े सोचने की बात है हमारे बीच में भी member of parliament बेठे हुए हैं elected representatives हैं Elected Representative की एक जिम्मेवारी होती है, कि वो जब भी बोलें तो सोच समझ करके बोलें, ताकि हम भी उनको follow करें, हम भी उनसे सीखें, और मैं तो कहता हूँ कि आज अगर नेताओं की बाद पर भरोसा करके कोई ये student उसको सच मानले और पडिक्छा में वही लिख दे, तो वो fail हो ज सुने हुए representative के द्वारा जूट बोला गया कि राहुल जी जो है विवेका नंद जी की मूर्ती पर नहीं गये थे, तो दूसरा हमला उन्होंने किया कि यात्रा जब शुरू हो गई है तो उसको बदनाम करने का, और यहीं पर यह बात रुकी नहीं, फिर बात आ गई जूते पर, फिर बात आ गई फीते पर, फिर बात आ गई टीशट पर, फिर बात आ गई दारही पर, फिर बात आ गई महिलाओं पर, और यहां पर भी वो रुके नहीं, माने नहीं, हर दिन कुछ ना कुछ निकालना शुरू किये, और जब हकीकत में कुछ नहीं मिला, तो जो उनका तीसरा हमला था जो उनका डिर्टी ट्रिक डिपार्टमेंट जो करता है कि किसी का सर किसी के जो है सर के उपर लगा दो किसी का आबाज कहीं पर चिपका दो यातरा को ले करके नकली बीडियो बनाना शुरू किये यातरा जब आगे चली जाती है तो पीछे सरक खाली ही होगी यात्रा आगे बढ़ गई है, तो उस खाली सरक का वीडियो बना करके दिखाते हैं, कोई है ही नहीं, अरे भाई, जब कोई है ही नहीं, कोई लोग यात्रा में आ ही नहीं रहा है, तो क्यों आपको अभी प्रोटोकॉल की यादपरी है, क्रोना प्रोटोकॉल की जरूरत क्यों क्योंकि आप तो यही दिखा रहे हैं बीडियो बना बना करके कि कोई यात्रा में आ ही नहीं रहा है जब कोई यात्रा में आ ही नहीं रहा है तो क्या पेड़ को मास्क पहना दें कि सरक जो है लपेट करके कंदे पर रखने राहुल जी के कि नहीं नहीं आप आगे बढ़ गए उसे प्लेढ़ की जवा हैं हैं सरक को पीछे के से छूड़ दिया है इस बीडियो नकली बीडियो नकली बीडियो इस ढूझत इस Spring और जैराम जी दिविजय जी इन्से हम नौजवानों को सीखना चाहिए कि लगातार वो ज़ंडे के साथ चलते हैं हमारा सेवादल जो हमारे सुतंधरता अंदोलन के जमाने के जो गाने है उसको गाते हुए चलते है पीछे जो है हमारा एक बैंड पार्टी होता है जो म्यूजिकली जो है देश भक्ति गानों को बजाता है और उसके पीछे जो है वो राहूल जी चलते हैं तब जो है इस यात्रा के उपर जो है देश दुरोह जैसे कालिक लगाने की कोशिश करना गलत वीडियो बना करके इसको बदनाम करना ये इनका तीसरा हमला है और चौथा हमला आप सब लोगों ने देखा होगा कि राहूल जी गुरुद्वारा जाते हैं तब भाजपा ठीक रहती है राहूल जी जब चर्च जाते हैं तब भी बीजेपी को कोई दिक्कत नहीं है राहूल जी जब मजार पे जाएं मस्जित पे जाएं तब भी भाजपा को कोई प्रॉब्लम नहीं है मंदिर में जाते ही ऐसा लगता है जैसे भाजपा वालों को कोई जमाल गोटा खिला दिया हो अचानक से दस्त होना शुरू हो जाता है क्या प्रॉब्लम है आपको इस देश का नागरिक इस देश का वेक्ति इस देश के किसी भी धार्मिक संस्थान पर जाने के लिए स्वतंत्र है आपका कोई कोई जो है पिटेंट है क्या कि सिर्फ आप ही जाएंगे और नियम काईदे कानून ओम का चादर सीधा है ओम का चादर उल्टा है और ये वो लोग बना बूल रहे हैं जो गुफा में चस्मा लगा करके ध्यान करते हैं ये जो चल रहा है इससे मैं बस एक अर्थ निकालता हूं कि इन्होंने बहुत कोशिस की कि इस यात्रा को इगनूर किया जाए इनसे इगनूर नहीं हो पा रहा है बहुत प्रियास किया बहुत समझाया अपने कारिकरताओं को कि यात्रा गुजर जाए बिल्कुल खिड़की दर्वाजा बंद कर लेना इनसान की अपनी भी इक्षा होती है इनसान की अपनी भी बुद्धी होती है लोग खिड़की दर्वाजा बंद कर लिए लेकिन छट पे चले गए भाजबाव अफिस के और वहां से यात्रा को एलो हाय करना शुरू कर दिया, क्या करेंगे, क्योंकि यह यात्रा जिन सवालों को ले करके चल रही है न, वो कॉंग्रेस के सवाल नहीं है, वो देश के सवाल है, यह यात्रा इसलिए है कि इस देश में दिहारी मजदूर आत्महत्या कर रहे हैं, रिपोर्ट उठा करके कि किस तरीके से उनके उद्योग, धंदे, उनका कारोवार समाप्त किया रहा है, आप महिलाएं जब इसमें सामिल होती है, तो उनका एक ही सवाल है, कि हम सुरक्षा चाहते हैं, जिस तरीके से आज महिलाओं के उपर अत्याचार बरे हैं, वो उसे सुरक्षा चाहते हैं, अ इस दल की सीमा से पड़े जाकर के यह यात्रा देश की यात्रा बन चुकी है इसलिए इनका जो क्लेम था न कि सबसे बरे देश के लिए देश हित में सोचने वाले ये हैं तो ये एक्सपोज होना शुरू हो गए हैं और इससे इनको घबराहत है इनको मालूम है कि कॉंग्रेस इस पार्टी इस देश की सबसे बरी विपक्षी पार्टी है इस पार्टी ने इस देश को आजादी दिलाई है और आजादी के ऊपर जो आँच आई है उसको ले करके डट करके कॉंग्रेस सरकों पर उतर गई है खरी हो गई है तो अब इनको चिंता सताने लगी है इसलिए कि अब नया बहाना आया है, कोई समझाय इन प्रचंड मूर्खों को, कोरोना बहाना नहीं बिमारी है, यह ऐसा नहीं है कि स्कूल जाने का मन नहीं है, तो बच्चा नहीं करता है, मम्मी दात में दरद हो रहा है, यह बहाना नहीं है, यह बिमारी है, और इस बिमारी को ले करक राहुल जी इस देश के पहले नेता हैं, जो सरकार को सबसे पहले चिठी लिखे थे, और ये वो लोग सवाल पूछ रहे हैं, मुझे तो कभी लगता है कि कुछ special relation है BJP का कोरोना से, उसकी रेली में नहीं जाता है, दूसरी की रेली में चला जाता है, और day night का sense कितना है कोरोन करता है, ये मजाग बना दिये हैं, हम बारवार कह रहे हैं, सुरू से ले करके आज तक कुरोना को ले करके हमारी पार्टी गंभीर है, और जो scientific protocol होगा, वो सब के लिए होगा, ऐसा तो नहीं है कि BJP के लिए नहीं होगा, और Congress के लिए होगा, ऐसा तो नहीं है कि दूसरे आ सवाल को ले करके जो यह यातरा है, रोजी, रोटी, कप्रा, मकान, सिक्षा, स्वा, सरक, बिजली, पानी के जो सवाल है, ये यातरा भी चलेगी, इनको जितना दम लगाना है, लगा ले ये इग Bacon Wire करके देख लिए, बदनाम करके देख लिए, मंदिर क्यू जाते हैं, पाओं से यात्रा कन्या कुमारी से दिल्ली पहुच गई और दिल्ली जब पहुच गई है न तो दिल्ली की तक्त जो हिलती वी नजर आ रही है तो एक बार और रिमाइंड करा देते हैं उनको जो पहले भी कहते थे इस यात्रा का उद्देश election नहीं, emotion है आप emotion साफ रखिए, इस यात्रा से आपको कोई threat नहीं होगा, क्योंकि हम इस यात्रा के माध्यम से भीर नहीं जुटाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि इस देश के नागरिक, अपने सवालों को ले करके, नागरिक, भीर नहीं अपने सवालों के ले करके इस यात्रा में सामिल हो और यह यात्रा जिस तरह से कन्या कुमारी से चली है यह यात्रा कस्मीर तक जाएगी यही हम लोगों को उम्मीद है और आप लोग सब अपने तरीके से इस यात्रा में सामिल हो रहे हैं जुर रहे हैं एक बार फिर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद